Facebook के जरिए हुआ प्यार, दोनों ने भाग कर की शादी, अब हुआ हाई वोल्टेज ड्रामा। नमस्कार, मैं हूं शिवांगी और आप देख रहे हैं A1NEWS Bihar. आज के Facebook और व्हाट्सएप के ज़माने में लड़का लड़की के बीच प्यार की खबरें आम होती जा रही है। आए दिन आप इस तरह की खबरें सुनते होंगे। Facebook का प्यार भारत ही नहीं बल्कि विदेश तक भी पहुंच गया है। लेकिन आज हम जिस कहानी की बात कर रहे हैं वो Bihar की है। दरअसल Bihar के शेखपुरा के मिशन ओपी क्षेत्र अंतर्गत सकलदेव नगर में Facebook पर प्रेम होने के बाद घर से भागे प्रेमी युगल को परिवार वालों ने सोमवार को पकड़ लिया, जिसके बाद परिजन लड़की को ले जाने के लिए जिद करने लगे। इसी बीच वहां काफी हो हल्ला हो गया। आसपास के लोगों ने स्थानीय पुलिस को इस बात की सूचना दी, जिसके बाद मौके पर पुलिस पहुंची, सभी को थाना ले गई। पुलिस के मुताबिक नालंदा निवासी विशाल और नवादा निवासी रिया के बीच एक साल से प्रेम प्रसंग चल रहा था। ऐसे में इसी साल फरवरी में दोनों ने घर से भागकर शादी कर ली और शेखपुरा में साथ में रहने लगे। इस बीच रिया के परिजनों को इस बात की भनक लगी और वह रिया को वापस ले जाने के लिए शेखपुरा आ धमके, लेकिन दोनों की उम्र बालिग होने की वजह से उनके साथ कोई जोर जबरदस्ती नहीं की गई। अंत में पुलिस ने परिजनों से थाना में लिखित आश्वासन लेकर लड़की को कुछ दिनों के लिए घर ले जाने पर हामी भरी। वहीं परिजनों ने भी रक्षाबंधन के बाद बेटी को घर पर पहुंचाने का भरोसा दिया। इस बाबत ओपी अध्यक्ष नवीन कुमार सिंह ने बताया कि नालंदा जिले के सरमेरा थाना क्षेत्र अंतर्गत गौस नगर निवासी जनार्दन केवट के पुत्र विशाल कुमार और नवादा जिले के मुफस्सिल थाना क्षेत्र के तेतरिया निवासी सुधीर चौहान की पुत्री रिया का प्रेम प्रसंग Facebook के माध्यम से शुरू हुआ। Facebook पर एक दूसरे से जुड़ने के बाद दोनों आपस में चैटिंग होने लगी। धीरे धीरे दोनों में प्रेम बढ़ गया। दोनों ने घर से भागकर नालंदा के शीतला माता मंदिर में पिछले फरवरी के महीने में शादी कर ली। प्रेमी युगल वहां से छुपकर बड़बीघा के सकलदेव नगर मोहल्ले में किराए के एक मकान में रह रहे थे। लड़की के घर वालों को किसी तरह इसकी भनक लग गई। लड़की के घर वाले सकलदेव नगर पहुंच गए और लड़की को ले जाने के लिए जिद करने लगे। इसी में मोहल्ले में हो हल्ला होने लगा, जिसके बाद लोगों ने पुलिस को इसकी सूचना दे दी। पुलिस मौके पर पहुंचकर सभी को थाने ले गई। लड़का और लड़की दोनों बालिग होने की वजह से दोनों की मर्जी को पुलिस ने मान लिया। इसी बीच लड़की के घरवाले कुछ दिन के लिए लड़की को अपने घर ले जाने के लिए जिद करने लगे, जिस पर लड़की भी राजी हो गई और थाने में लिखित आश्वासन देकर परिजन अपने साथ ले गए। वहीं लड़की ने अपने प्रेमी पति को रक्षाबंधन के बाद लौट आने का भरोसा दिया। इस बीच इस पूरे प्रसंग को लेकर खूब हाई वोल्टेज ड्रामा हुआ। दोनों की उम्र बालिग होने की वजह से उनके साथ कोई जोर जबरदस्ती नहीं की गई। अंत में पुलिस ने परिजनों से थाने में लिखित आश्वासन लेकर लड़की को कुछ दिन के लिए घर ले जाने में हामी भरी। वहीं परिजनों ने भी रक्षाबंधन के बाद बेटी को घर पहुंचाने का भरोसा दिया। बहरहाल इस खबर पर आपकी क्या राय है, comment बॉक्स में जरूर बताएं।